हेलो बच्चों।
हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट करने वाले हैं हम लोग transport in plant का फोर्थ लेक्चर। हमने ऑलरेडी अपने तीन लेक्चर्स में चैप्टर को मैक्सिमम कवर कर लिया है और ये वाला लेक्चर जो रहेगा transpiration पुल पे बात करेंगे, मिनरल के transport में और फ्लोएम में वो स्पेशल transport सीखेंगे जिसे हम कहते हैं सोर्स एंड सिंक मॉडल। अभी तक के लेक्चर अगर आपने नहीं देखे हैं तो उन्हें देखिए, उनको इससे लिंक करिए, क्योंकि स्ट्रैटेजी ये है बेटा आपकी कि चारों लेक्चर्स को साथ देखें, एक साथ मतलब सीखने की कोशिश करें और फाइनली एनसीईआरटी पढ़ें। क्योंकि हम ये मानते हैं बेटा, चाहे बोर्ड का एग्ज़ाम हो चाहे NEET का एग्ज़ाम हो, वो आपका एनसीईआरटी के थ्रू जाएगा और आपको एक एफर्ट की ज़रूरत है एनसीईआरटी के लिए कि आप एनसीईआरटी प्रॉपरली पढ़ सकें, तभी आपको वो डिटेल्स आएंगी। आप कॉन्फिडेंस कैसे गेन करेंगे? आप लेक्चर देखिए, एनसीईआरटी पढ़िए और एक बार जरा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस बना के देखिए। आज के लेक्चर में मैं आपको क्वेश्चंस भी कराऊंगा कुछ जो रिलेट करेंगे आपके कॉन्सेप्ट से। नॉर्मली बेटा हर एक लेक्चर के साथ क्वेश्चंस कराने से बेटर ही मेरे को कई बार ये लगता है कि सारा इकट्ठा कराते हैं ताकि सारे कॉन्सेप्ट आपस में रिलेट हो सके। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर को और उसमें हम लोग सबसे पहले transpiration के बारे में जानते हैं। ठीक है, तो हमारे पास हमने जो एंड किया था लास्ट लेक्चर, उसमें हमने कहा था कि असेंट ऑफ सैप के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट जो पॉइंट था वो ये था, हमने कहा था cohesion tension transpiration pull theory, जिसे डिक्सन एंड जॉली ने दिया था। ये थ्योरी क्या बताती है कि कैसे पानी का मिनरल्स के साथ अपवर्ड transport होता है। मैं रिपीट करता हूं, हमने लास्ट जहां छोड़ा था हमने कहा था cohesion tension transpiration pull theory actually explain कि किस तरीके से एग्जैक्टली transport होता है किसका, पानी का। ठीक है, तो हमने कहा उसमें दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पहला है हमारे पास स्ट्रॉन्ग पुल, ठीक, और दूसरा हमारे पास है स्ट्रॉन्ग वाटर कॉलम। तो हमने लास्ट जो बात की थी वो थी cohesion tension transpiration pull theory. इसके दो इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। पहला, फर्स्ट हमने कहा था transpiration पुल मींस एक ऐसी फोर्स जो पानी को बहुत ऊंची हाइट तक, बहुत ज्यादा हाइट तक पानी का transport कर सके। सेकंड है हमारे पास बेटा strong water column, strong water column है ना, स्ट्रॉन्ग वाटर कॉलम कह सकते हैं, क्लियर, स्ट्रॉन्ग वाटर कॉलम कह सकते हैं। तो ये दो मतलब बेसिकली पॉइंट है इस थ्योरी के, जो आपको रिलेट करेंगे, एग्जैक्टली एग्जैक्टली रिलेट करेंगे कि किस तरीके से पानी का transport होने वाला है। ठीक है, तो इसमें सबसे पहला पॉइंट है बेटा हमारे पास transpiration pull. Clear, transpiration pull. अब क्वेश्चन ये है हमारे पास कि transpiration पुल जनरेट कैसे होता है ना, जनरेट कैसे होता है। तो इस क्वेश्चन को समझना चाह रहे हैं हम लोग कि transpiration पुल हमारे पास जनरेट कैसे होगा, कैसे लगेगा। तो उसको समझने के लिए हमें एक लीफ बनाना है ऐसे। ये मैं लीफ बना रहा हूं, ये इसका हमारे पास क्या है, स्टोमेटा। ठीक है, यहां से मैं जाइलम का पाइप दिखाऊंगा आपको। ये जाइलम है बेटा हमारे पास, से दिस इज जाइलम। ठीक है, ध्यान से समझिए ये पुल कैसे जनरेट होता है। ये वाटर के ड्रॉप्स हैं जिसे आप वाटर कॉलम कह रहे हो। ये पानी की ड्रॉप्स हैं जो आपस में जुड़ी हुई हैं जिसे आप वाटर कॉलम कह रहे हो। ध्यान से देखें बेटा जो मैं बता रहा हूं आपको। यहां पर मेरे पास वो सेल्स हैं, यहां पर मैं एक काम करता हूं, इससे बनाता हूं। यहां पर लीफ के वो सेल्स हैं यहां पर ऐसे, ठीक है, क्लियर, और कुछ सेल्स यहां पर हैं ऐसे। अब देखो क्या होगा, ध्यान से देखना इंपॉर्टेंट है। पानी जो है बेटा इन सेल्स के अराउंड लिक्विड फॉर्म में इस तरीके से है। पानी जो है लिक्विड फॉर्म में इन सेल्स के अराउंड है। आप देखिए transpiration पुल कैसे बनता है। होता यह है बच्चे कि ये जो पानी है वो गैस की फॉर्म में लीफ के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। मैं रिपीट कर रहा हूं, पानी जो है लीफ के अंदर ही गैस की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, गैस की फॉर्म में। दूसरा, हमारे पास वाटर जो होगा गैस की फॉर्म में बाहर भी तो है, मतलब एटमॉस्फेयर में पानी हमारे पास गैसियस फॉर्म में है तो क्लियर, यहां भी है। तो पानी जो है वो गैस की फॉर्म में, गैस की फॉर्म में लीफ के अंदर कन्वर्ट हो गया। यहां देखिए ऐसे। तो होगा ये बेटा कि सबसे पहले जब, अ, थोड़ी सी हवा चलेगी या हम कहेंगे थोड़ा सा एयर मूव करेगी तो ये पानी हटेगा। सेकेंड पॉइंट, ये इसकी जगह लेगा। आप देख रहे हो, ये फर्स्ट पॉइंट है कि हमने कहा पानी हटा, ये जो गैसियस फॉर्म का वाटर है जो लीफ के अंदर है, और एनसीईआरटी की लाइन चेक करना, this is known as substomatal cavity. Means ये जो लीफ के जस्ट अंदर है स्टोमेटा, यहां पर गैसियस फॉर्म में होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि वाटर जो होगा, water is in gaseous form, कहां पर गैसियस फॉर्म, कहां पर In sub stomatal cavity. Sub stomatal cavity में वो हमारे पास बेटा गैसियस फॉर्म में होता है पानी। देखो ये गैस की फॉर्म में, तो ये पानी हटेगा, ये पानी उसकी जगह लेगा। देख पा रहे हो, ये पानी हटेगा और ये पानी उसकी जगह लेगा। क्लियर? और फिर इस लिक्विड पे, ये जो लिक्विड फॉर्म में जो पानी है उस पे खिंचाव बनेगा, वो गैसियस फॉर्म में आएगा और फिर ये खिंचाव हमारे पास जाइलम के पानी पर बनेगा। आप देख पा रहे हैं इसे कि बेसिकली फोर्स कैसे बना रहे हैं। हम ये कह रहे हैं बेटा कि वाटर जो है गैसियस फॉर्म में लीफ के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। अपना दिमाग लगाओ, हमें पुल जनरेट करना है। पुल, पुल खिंचाव होता है। खिंचाव कभी भी, ध्यान से सुने, खिंचाव कभी भी हमारे पास ऐसे नहीं बनेगा, खिंचाव कभी भी हमारे पास ऐसे नहीं बनेगा जिसमें क्या हो रहा है, जिसमें हमारे पास क्या हो रहा है, खिंचाव कभी भी ऐसे नहीं बनेगा जो ओपन सरफेस हो। खिंचाव हमेशा क्लोज सरफेस में बनता है, ठीक है, जिसे हम पुल कहते हैं, वैक्यूम कहते हैं। तो लीफ जो है, लीफ के बाहर हम क्या करेंगे, लीफ के बाहर इस तरीके से क्यूटिकल लगा देंगे। क्या लगा देंगे, क्यूटिकल लगा देंगे। क्यूटिकल मतलब वैक्स की लेयर, ताकि पानी यहां से गैसेस फॉर्म में यहां से बाहर ना जाए। क्लियर? ऑल्दो थोड़ा बहुत चला भी जाता है, इसीलिए डेजर्ट प्लांट में थिक क्यूटिकल लगाना पड़ता है। हम ये चाहते हैं कि पानी जब भी बाहर जाए गैस की फॉर्म में, किससे जाए, स्टोमेटा से जाए, ताकि एक पुल बने। पुल बनाने के लिए क्या सीक्वेंस है, पानी गैस की फॉर्म में अंदर कन्वर्ट हो गया, ये मूव किया, ये इसकी जगह लेगा और फाइनली इस पानी पर जो लिक्विड फॉर्म में एक खिंचाव बनने लगेगा। आपने पढ़ा भी है कि अगर मैं वेपर को रिमूव करूं तो लिक्विड अगेन कन्वर्ट होता है वेपर में, तो ये लिक्विड वेपर में कन्वर्ट होगा और यहां वाले लिक्विड पे खिंचाव बनने लगेगा, जिसे हम transpiration पुल कहते हैं। एनसीईआरटी का ये डायग्राम जो आपको एक्सप्लेन कर रहा है, देखिए यहां पर कह रहा है पानी गैस की फॉर्म में है, तो ये पानी गैस की फॉर्म में बाहर गया। ये देख रहे हो इसके सरफेस पे लाइट ब्लू कलर का देख रहे हो, बाहर पूरा पानी लगा हुआ है ये इस पे, है ना। तो वो पानी फिर गैस की फॉर्म में आएगा, क्लियर। और यहां से जाइलम से पानी फिर इसमें आ रहा है, ये, ये देख पा रहे हैं बेटा। तो ये एक तरीका है आपका पुल जनरेट करने का, और एनसीईआरटी ने डायग्राम में ये दिखाया भी है कि यहां पर ही कन्वर्ट हो जाता है गैस फॉर्म में, कहां पर, स्टोमेटा से जस्ट अंदर, जिसे सब स्टोमेटल कैविटी कहते हैं। तो हमने ये सीख लिया ये पुल कैसे बनेगा ना, ये पुल कैसे बनेगा। अब हमने ये सीखना है कि ये वाटर कॉलम कैसे स्ट्रांग होगा। मींस हमने कहा कि ठीक है कि हमने लीफ में एक स्ट्रांग पुल बना दिया, लीफ में हमने एक स्ट्रांग पुल बना दिया, लेकिन मुझे क्या करना है, ये जो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं, इनके बीच में मुझे स्ट्रेंथ चाहिए, क्योंकि पुल जो होगा, पुल की वजह से जब आप इसे खींच रहे हो कॉलम टूट सकता है। तो ये जो वाटर कॉलम है, इस वाटर कॉलम को आपको स्ट्रेंथ देनी है। क्या देनी है? स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ देनी है बेटा। स्ट्रेंथ देने के लिए एनसीईआरटी ने कहा है तीन फोर्सेस हैं। पहली है कोहेशन। कोहेशन का मतलब होता है लाइक चीजों के बीच में फोर्स, मतलब कोहेशन होता है एक जैसी चीजों के बीच में फोर्स। तो कोहेशन का मतलब वाटर वाटर मॉलिक्यूल के बीच में, इसमें वन और टू में अट्रैक्शन, ठीक है। तो पहली फोर्स जो कॉलम को स्ट्रॉन्ग रखेगी that is cohesion, water water molecule के बीच में अट्रैक्शन। सेकंड फोर्स हमारे पास है बेटा, सेकंड फोर्स हमारे पास है, ध्यान से सुनेंगे, ये जो वॉल है, इस वॉल की इसके साथ अट्रैक्शन, जिसे हम कहेंगे अडेशन। अडेशन आप याद करो, फेविकोल एक अडेसिव है, अडेसिव मतलब चिपका रहा है। तो अडेशन क्या होता है? उस पानी के कॉलम का उस दीवार के साथ, क्योंकि ये दीवार जाइलम की है, लिग्निन होगा, उसके साथ अट्रैक्शन, उसे कहते हैं अडेशन, वो भी इंपॉर्टेंट है। थर्ड है हमारे पास सरफेस टेंशन। ये तीन फोर्सेस हैं बेटा जिसकी वजह से स्ट्रॉन्ग वाटर कॉलम बनता है, कोहेशन, अडेशन और एक सरफेस टेंशन। सरफेस टेंशन का मतलब ये होता है बेटा हमारे पास कि अगर ये पानी के मॉलिक्यूल्स हैं, आप देख पा रहे हैं, पानी के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, तो मेरे पास ये वाला जो मॉलिक्यूल है, ये वाला, इस पे बैलेंस फोर्स है, सब तरफ से बैलेंस फोर्स है, सब तरफ से अट्रैक्शन है। लेकिन जो मॉलिक्यूल सरफेस पर है उस पे अनबैलेंस फोर्स है, यहां तो अट्रैक्शन है, बाहर की तरफ नहीं है, तो इसे अंदर की तरफ खींच रहे हैं, साथ रख रहे हैं, है ना। तो हमारे पास तीन फोर्सेस हो गई जो पानी को स्ट्रॉन्ग कॉलम देंगी, कोहेशन, एडेशन, सरफेस टेंशन। और पानी को स्ट्रॉन्ग पुल कहां से बना? ट्रांसपिरेशन पुल से। ये वो थ्योरी थी जिसने एक्सप्लेन किया कि कैसे पानी का transport कर सकते हैं। एनसीईआरटी लिखती है कैपिलरी एक्शन। कैपिलरी एक्शन मतलब पतली ट्यूब्स जो होती हैं उनमें ज्यादा हाइट तक पानी चढ़ सकता है। जैसे मेरे पास ये ट्यूब है और एक ये ट्यूब है, तो थिन ट्यूब्स में ज्यादा हाइट तक पानी चढ़ सकता है, इसे कैपिलरी एक्शन कहते हैं। तो पानी के अपवर्ड मूवमेंट के लिए कैपिलरी एक्शन और ट्रांसपिरेशन पुल रिस्पॉन्सिबल है। Cohesion, adhesion, surface tension column टूटने नहीं देगा। यहां तक आपको दिमाग में रखनी है बात, क्लियर। अब आगे जाएंगे बेटा, आगे हम पढ़ने वाले हैं टॉपिक ट्रांसपिरेशन। ये आप देखिए ध्यान से, आगे हम टॉपिक पढ़ेंगे ट्रांसपिरेशन, है ना, ट्रांसपिरेशन, ठीक है, क्योंकि ट्रांसपिरेशन एक सेपरेट टॉपिक भी है हमारे पास, क्लियर है, ध्यान से सुनेंगे बेटा। व्हाट इज ट्रांसपिरेशन, है ना, ट्रांसपिरेशन क्या है? एनसीईआरटी लिखती है it is evaporative loss, evaporative लॉस, सही है, इवेपोरेटिव लॉस किसका? पानी का। कहां से? मेनली लीफ के सरफेस से, है ना, मेनली कहां से? From leaf surface. Although stem से भी हो सकता है, फ्रॉम लीफ सरफेस लिख रहे हैं हम लोग, है ना। इसको हम क्या बोल रहे हैं? Transpiration कह रहे हैं। It is evaporative loss of water from leaf surface, है ना, इसको हम Transpiration कह रहे हैं। इवेपोरेटिव लॉस मतलब पानी जो है मेरे पास गैसियस फॉर्म में लॉस होता है। मैंने ये इस तरीके से लीफ बना दी, ध्यान से सुनेंगे, मैंने इस तरीके से ये स्टोमेटा है, ये लीफ बना दी। Transpiration में क्या होता है देखेंगे, Transpiration में पानी का गैसियस फॉर्म में लॉस होता है, एच टू ओ जी बाहर आता है अंदर से, ठीक है, ये होता है, ठीक है। अच्छा, Transpiration पानी का गैसियस फॉर्म में लॉस है। इसके रिस्पॉन्स में हमारे पास एक गैस अंदर जाती है, that is CO2। CO2 हमारे पास अंदर जाती है अगर स्टोमेटा खुला रहता है तो, है ना, क्लियर। ऑल्दो इनका आपस में कोई रिलेशन नहीं है, पर CO2 हमारे पास अंदर जाती है। एक गैस हमारे पास और बाहर आती है, that is oxygen. तो बेसिकली Transpiration है तो पानी का लॉस, पर उसके साथ साथ हमारे पास गैसियस एक्सचेंज भी होता है। तो मैं लिख सकता हूं इस बात को कि अलोंग Transpiration, अलोंग Transpiration हमारे पास क्या होता है? गैसियस एक्सचेंज होता है बेटा। हमारे पास क्या होता है? अलोंग Transpiration गैसियस एक्सचेंज होगा, गैसियस एक्सचेंज। और ये गैसियस एक्सचेंज क्या है, आप देखो ध्यान से जल्दी से बेटा। ये गैसियस एक्सचेंज है कि ऑक्सीजन बाहर आई, CO2 अंदर गई, पानी बाहर आ रहा है, ये Transpiration में होता है। अब देखो, आ, Transpiration में हमें कुछ छोटे-छोटे टॉपिक समझने हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बेटा, सबसे पहला हम ये समझते हैं Transpiration में, दैट इज टाइप, कि Transpiration की टाइप क्या होती है। हम लिखते हैं टाइप ऑफ Transpiration, ये लिखते हैं एक बार, Transpiration की टाइप क्या है ये देख लेते हैं एक बार, ठीक है। तो Transpiration की जो टाइप हमारे पास है, सबसे पहली है, ध्यान से सुनेंगे, सबसे पहली टाइप, सबसे पहली है लीफ से। लीफ वाली को हम कहते हैं फोलियर। फोलियर मतलब हमारे पास लीफ से होती है, है ना, क्लियर। फोलियर का मतलब हमारे पास क्या हो गया, लीफ से, है ना, लीफ से होने वाली Transpiration. उसके अलावा ये मैक्सिमम होती है बेटा, ये क्या होती है, मैक्सिमम। उसके अलावा अदर हमारे पास कहां कहां से हो सकती है, सेकंड हो सकती है बेटा मेरे पास क्यूटिकल से। मैंने आपको ये बोला था क्यूटिकल लीफ के बाहर एक वैक्स की लेयर होती है जो Transpiration रोकती है, उसके बाद भी कुछ पानी गैस की फॉर्म में डिफ्यूज कर जाता है, इसीलिए जीरो फाइट में डेजर्ट प्लांट में थिक क्यूटिकल लगाया जाता है। तो मेरे पास क्यूटिकल हो गया, ठीक है। तीसरा मेरे पास बेटा फर्स्ट फोलियर हो गया, दूसरा क्यूटिकल हो गया, और तीसरा मेरे पास कुछ स्टेम की बार्क में से Transpiration हो जाती है। और कुछ प्लांट के सरफेस पे स्पेशल सेल्स होते हैं जिन्हें हम लेंटी सेल्स कहते हैं, इनमें से Transpiration होती है। तो मेरे पास foliar, cuticle, bark, lenticels, ये वो, वो तरीके हैं जिनके थ्रू हमारे पास Transpiration होती है। तो ये हो गई हमारे पास टाइप ऑफ Transpiration जो आपको आनी चाहिए, पता होना चाहिए। एक बहुत इंपॉर्टेंट बेटा हमारे पास टर्म है, अ, जिसे हम कहते हैं Transpiration रेशियो, और एक्चुअल में इसका NEET में क्वेश्चन आया था, ठीक है, NEET में एक क्वेश्चन आया था इसका, जिसे हम Transpiration रेशियो कहते हैं। इसको समझना, और ये एनसीईआरटी में भी गिवन है। Transpiration रेशियो क्या होता है, ये Transpiration रेशियो क्या, ये कैसे सीखेंगे हम, देखिए जरा। मान लीजिए मैंने ये लीफ बना दिया, ठीक है, इस लीफ से मेरे पास क्या बाहर आ रहा है, पानी। किसकी फॉर्म में, water is moving out in form of gas. In that response CO2 is moving inside. इसके रिस्पॉन्स में कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जा रहा है। हमारे पास क्या बाहर आ रहा है, पानी, अंदर क्या जा रहा है, CO2 अंदर जा रहा है। Transpiration रेशियो क्या होती है, नॉर्मली क्या होता है बेटा, मान लो हमारे पास क्या होता है, एक प्लांट होते हैं C three plant. C three plant में क्या होता है हमारे पास, लगभग हमारे पास 200 से 400 H2O loss होता है और एक CO2 तब अंदर एंटर करता है। मतलब एक्चुअल में पानी के लॉस होने की जो फ्रीक्वेंसी है वो ज्यादा फास्ट है as compare to CO2 enter करने की। ये जो रेशियो होती है ना कि H2O loss हुआ और फिर क्या एंटर किया, CO2 enter किया, इसको हम Transpiration रेशियो कहते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, Transpiration रेशियो। पानी बाहर गया, CO2 अंदर गया, that is transpiration ratio. अगर आप ध्यान से देखें ये C3 plant है, C4 plant में, C4 plant में कम पानी लॉस होता है, तब हमारे पास एक CO2 अंदर जाती है। अगर हम ध्यान से देखें, एनसीईआरटी इस बात को बोलती भी है कि C3 और C4 plant में ज्यादा एफिशिएंट कौन है, C4 plant है, और C4 plant twice efficient है। ट्वाइस एफिशिएंट समझ आ रहा है, कम पानी लॉस करके एक CO2 enter करा रहा है। तो C3 C4 plant में हमारे पास C4 plant ज्यादा एफिशिएंट है as compare to C3 plant.
सी फोर प्लांट ज्यादा एफिशिएंट है as compare to C three plant, कम पानी लॉस करके सी ओ टू एंटर करवा लेता है सी फोर। ये लाइन है जो आपको एनसीईआरटी की समझ आनी चाहिए बेटा, यहां पर मेंशन है, क्लियर। आ, एक मिनट, यहां मेंशन है एनसीईआरटी में, इस पेज पर आप देख पाएंगे, जहां पर आप देखिए the evolution of, uh, C four photosynthesis probably one of the strategy maximising the availability of CO two while minimising the water loss. देख रहे हैं C four plant are twice as efficient, ये NEET में क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो सी फोर प्लांट कम पानी लूज करता है सेम अमाउंट ऑफ सी ओ टू को एंटर कराने के लिए। ये वो लाइन है जो आपको आनी चाहिए, इस टॉपिक को जस्टिफाई करता हम पढ़ते हैं। कैम जो होते हैं बेटा डेजर्ट में मिलते हैं हमें, कैम प्लांट ड्राई कंडीशन में। कैम में तो और कम हो-, होती है Transpiration रेशियो, कम होना अच्छी बात है इसमें। तो हम लिखते हैं fifty to hundred H two O loss upon में वन सी ओ टू फिक्स। ये हमने क्या बता दिया, Transpiration क्या बता दी बेटा, रेशियो बता दी ना, Transpiration रेशियो बता दी, क्लियर। अब हम क्या पढ़ेंगे यहां से, यहां से हम देखने वाले हैं बेटा Transpiration की एडवांटेज है क्या कोई हमारे पास, वो हम देखने वाले हैं, है ना। कोई एडवांटेज है Transpiration की, उस पर बात कर लेते हैं जल्दी से। देखें एडवांटेज, एडवांटेज है क्या कोई Transpiration की, उस पे हम लोग बात करेंगे। एनी एडवांटेज ऑफ Transpiration, ध्यान से सुनना बेटा। देखो Transpiration क्या करता है हमारे पास, Transpiration क्या करता है, बेसिकली पुल जनरेट करता है। क्या करता है, पुल जनरेट करता है। ध्यान से देखना बेटा, सबसे पहले Transpiration जो है इवेपोरेटिव लॉस है, तो ये हम कह रहे हैं it generate pull, pull generate करेगा किसके लिए, फॉर transport ऑफ वाटर, तो पानी का transport करने के लिए, ठीक है। सेकंड है it generate pull for transport of mineral, ठीक है। तो ये जनरेट पुल करेगा transport ऑफ वाटर के लिए, और ये जनरेट पुल करेगा बेटा किसके लिए, मिनरल के transport के लिए। समझ लो इस बात को। तो पानी के transport के लिए करेगा, मिनरल का transport पानी के साथ होता है, उसके लिए पुल जनरेट करता है। तीसरा बेटा कूलिंग इफेक्ट देता है। कूलिंग इफेक्ट का मतलब ये होता है कि अगर लीफ के सरफेस में से पानी लॉस हो रहा है गैस की फॉर्म में, तो कूलिंग इफेक्ट होगा। एनसीईआरटी कहती है 10 टू 15 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर क्या करता है, डिक्रीज कर सकता है ऑन लीफ सरफेस, ये काम करता है। दूसरा बेटा एक तरीके से अगर आप देखें ध्यान से, Transpiration से पानी का transport हो रहा है, ध्यान से सुनेंगे बेटा, transport ऑफ वाटर हो रहा है, तो transport ऑफ वाटर की वजह से प्लांट में क्या रहती है, प्लांट मेंटेन टर्जिडिटी, उसकी लीफ में पानी भरा रहता है और लीफ एक्सपेंड रहती है, टर्जिड रहती है। टर्जिड देखो, टर्जिडिटी सेल के लिए भी हो सकती है, प्लांट के किसी पार्ट के लिए भी हो सकती है। टर्जिडिटी का मतलब पानी की वजह से लीफ ऐसे बढ़िया फैली हुई है। तो ये काम कर सकता है हमारे पास Transpiration. आपने याद क्या रखना है, जो, जो गलती होगी वो ये होगी बेटा, Transpiration पुल पानी का transport कर सकता है, मिनरल का transport कर सकता है, वाटर का एब्जॉर्प्शन इंक्रीज कर सकता है, क्लियर। पर मिनरल तो चैनल और पंप से होंगे, तो it can also increase, it can also increase, increase हमारे पास क्या, एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर, पानी का एब्जॉर्प्शन भी इंक्रीज कर सकता है, ठीक है। ये रोल है हमारे पास Transpiration के, क्लियर। रोल या एडवांटेज आप ये चीज लिख सकते हो, ठीक है, क्लियर, ये चीज लिख सकते हो। आप देख रहे हैं फोर्सेस गिवन है हमारे पास, जो हमने कही थी स्ट्रॉन्ग वाटर कॉलम के लिए चाहिए, cohesion, adhesion, surface tension. NCERT ने इस बात को बोला था कि कैपिलरी एक्शन, ठीक है, और Transpiration पुल, ये दो फोर्सेस हैं जो काम करती हैं बहुत ज्यादा हाइट पे transport करने में, क्लियर है। ये वो क्लियर चीज उसने बताई है। और देख रहे हो as water evaporate through the stomata, ये लिखा हुआ है। पर आप एक चीज समझे बेटा, ये कन्वर्ट हो जाता है सब स्टोमेटल कैविटी में, ये लिखा हुआ है यहाँ पर, क्योंकि सब स्टोमेटल कैविटी का मतलब होता है इनसाइड स्टोमेटा ही वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, गैस की फॉर्म में। जो हमने जस्ट बात करी थी cohesion, tension, transpiration pull theory में, ये रोल है बेटा, पुल एब्जॉर्ब करेगा, एब्जॉर्प्शन और transport के लिए पानी के, पानी का transport दे रहा है, सरफेस कूल कर रहा है, देख रहे हैं ten to fifteen degree, clear, shape maintain कर रहा है, टर्जिड कर रखे ना, ये टर्जिडिटी की हमने बात करी थी। तो ये हमने बेटा Transpiration पे बेसिक बात करी है। अभी हम क्या देख रहे हैं, ध्यान से सुने, अभी हम क्या देख रहे हैं बेटा, हम बात कर सकते हैं कि कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो, अ, Transpiration को अफेक्ट कर सकते हैं ना। हम लोग एक बात कर सकते हैं यहाँ पर कि कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं, फैक्टर्स अफेक्टिंग Transpiration, कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो Transpiration को अफेक्ट करेंगे। फर्स्ट, फर्स्ट हमारे पास, ध्यान से सुने, फर्स्ट लीफ सरफेस एरिया, है ना, लीफ का क्या सरफेस एरिया। ध्यान से सुने बेटा, फर्स्ट हमारे पास क्या है, लीफ का सरफेस एरिया। जितना ज्यादा लीफ का सरफेस एरिया होगा उतना ज्यादा Transpiration होगी। फिर हम लिख सकते हैं बेटा नंबर ऑफ स्टोमेटा, जितने ज्यादा स्टोमेटा होंगे उतना हमारे पास Transpiration होगी। तीसरा हम लिख सकते हैं ओरिएंटेशन ऑफ लीफ, अगर लीफ की ओरिएंटेशन किसके जैसी, सन के सामने है तो ज्यादा Transpiration होगी। जैसे ऐसी लीफ, आप एक चीज ध्यान रखना बेटा, कभी किसी ट्री के टॉप पर देखोगे तो वहाँ लीफ ऐसे होती है, रीजन क्या है, डायरेक्ट सनलाइट ना पड़े। लेकिन जब प्लांट के बीच में पहुंचोगे तो लीफ ऐसे होती है क्योंकि लाइट फिल्टर होके आ रही होती है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है हमारे पास कि लीफ की क्या ओरिएंटेशन है, लीफ की क्या ओरिएंटेशन है। फिर हमारे पास क्या है बेटा, डी, डी हम लोग बोल सकते हैं number of stomata, age of leaf वगैरह भी इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है, ठीक है। हम सरफेस एरिया, साइज, एज, इनकी बात भी कर सकते हैं, है ना। अब मेरी बात सुनो ध्यान से, फैक्टर्स Transpiration में एक्सटर्नल भी होते हैं, ये तो इंटरनल प्लांट फैक्टर हो गया। एक्सटर्नल फैक्टर्स कौन से हो सकते हैं, टेम्परेचर, टेम्परेचर बढ़ाओगे Transpiration बढ़ सकता है। एक्चुअल में टेम्परेचर का इफेक्ट होता है क्योंकि वो इवेपोरेशन कर सकता है। उसके अलावा लाइट का इफेक्ट होता है बेटा, लाइट का इफेक्ट होगा। तीसरा हम लोग बोल सकते हैं विंड स्पीड, विंड स्पीड का इफेक्ट होगा। और हमारे पास ये एक पैरामीटर है ह्यूमिडिटी। अगर बाहर वाटर वेपर ज्यादा है तो अंदर से बाहर कम आएँगे। देखो मैं क्या कह रहा हूँ बेटा, मैं ये कह रहा हूँ ये लीफ बना दो, अगर बाहर वाटर वेपर ज्यादा है, ये हाई है, तो अंदर से बाहर स्लो मूव करेंगे, इसलिए इसको रिमूव करती है विंड, तो ये मूवमेंट फास्ट हो जाती है। ये है हमारे पास कुछ फैक्टर्स जो किसको अफेक्ट कर सकते हैं, Transpiration को। अब क्या करने वाले हैं, ध्यान से सुनो बेटा, ये हमने फैक्टर्स पढ़ लिए, ठीक है, Transpiration पढ़ लिया। एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको आना चाहिए, वो है Transpiration कराने के लिए एक इंपॉर्टेंट चीज है opening and closing of stomata. इसका मैकेनिज्म है हमारे पास, इसका क्या है मैकेनिज्म है जो आपको आना चाहिए, ध्यान से देखेंगे। हमारे पास स्टोमेटा की ओपनिंग और क्लोजिंग। सबसे पहले मैं एक बार जरा स्टोमेटा को दिखा दूँ आपको। ये मेरे पास गार्ड सेल है बेटा, this is guard cell, dicot में बता रहा हूँ, ये गार्ड सेल है, ठीक है। इसके आसपास के सेल्स, मैं ये चाह रहा हूँ ये बताना मुझे जरा, सब्सिडरी सेल जो होते हैं ये एपिडर्मिस पे होते हैं, तो एपिडर्मल सेल्स हैं दोनों। सवाल ये है कि सब्सिडरी सेल और गार्ड सेल में गार्ड सेल छोटे साइज के हैं, बड़े साइज के हैं, या गार्ड सेल के छोटे साइज का होने का कोई बेनिफिट होता है, ये पता करना जरा। देखो यहाँ पर गार्ड सेल की इनर वॉल है, ये थिक होती है, ये वाली वॉल क्या होती है, थिक होती है। देखो एक स्ट्रक्चर आपको समझना होता है। और यहाँ पर ये सेलुलोज के लगे हुए धागे होते हैं जिन्हें सेलुलोज का माइक्रोफिब्रिल कहते हैं, दोनों पे होते हैं। और इन दोनों में क्लोरोप्लास्ट भी होता है ना, क्लोरोप्लास्ट पे। तो मैं लिखता हूं क्या क्या प्रेजेंट है, ध्यान से देखें बेटा। सबसे पहले मेरे पास ये इसकी कौन सी वॉल है, इनर वॉल है। एनसीईआरटी लिखती है कि इनर वॉल जो है वो थिक है और इलास्टिक है। उसका अपना एक रोल भी बताऊंगा मैं आपको, ठीक है, क्लियर। ये मेरे पास क्या है बेटा, आउटर वॉल है। आउटर वॉल जो मेरे पास है वो थिन है, इलास्टिक इन इलास्टिक नहीं बोला। इसके अलावा ये सेलुलोज के लगे हुए धागे हैं जिन्हें हम कह रहे हैं सेलुलोज के माइक्रोफिब्रिल। ये हेल्प करेंगे। और ये कैसे अरेंज है, ये रेडियली अरेंज है। ये क्या है, रेडियली अरेंज है, है ना, ये रेडियली अरेंज है। तो हम यहां पर देख पा रहे हैं कि ये गार्ड सेल है बेटा, this is guard cell, this is subsidiary cell जो गार्ड सेल के पास में है, और ये हमारे पास क्या है, गार्ड सेल है, ठीक है, गार्ड सेल है। और ये हमारे पास क्या है, अंदर जो है बाहर के ये सब्सिडरी सेल है, ठीक है। Outer wall, outer wall, uh, thin और इनर वॉल क्या है, थिक। क्लियर। इनर वॉल जो है आपके पास थिक है, आउटर वॉल क्या है हमारे पास, थिन है। क्लियर, ये चीज समझ आ रही है बेटा? देख लो ये चीज, ये हमारे पास एक, एक स्टोमेटा का स्ट्रक्चर हो गया। ये हमारे पास क्या हो गया, स्टोमेटा का स्ट्रक्चर हो गया। ये चीज क्लियर है, आ, ये चीज क्लियर है बेटा? अब देखो जरा इसको समझ लो एक बार ध्यान से। ये स्ट्रक्चर है, इसमें ये सेलुलोज के धागे लगे हुए हैं जो रेडियली अरेंज है। आपको कैसे याद करना, रेडियली। ये मदद करेंगे आपको क्या करने में, स्टोमेटा ओपन करने में। जरा देखें कैसे हम पढ़ रहे हैं, किस तरीके से डिटेल पढ़ रहे हैं, ध्यान से देखो बेटा। हमें ओपनिंग पढ़नी है सबसे पहले। सबसे पहले स्टोमेटा की ओपनिंग पढ़ेंगे। स्टोमेटा की ओपनिंग क्या हो, कैसे होगी स्टोमेटा की ओपनिंग, उसके लिए बात कर रहे हैं। तो देखिए जरा, हमारे पास ये गार्ड सेल यहां पर इस तरीके से, क्लियर, और आसपास हमने क्या बनाए थे, सब्सिडरी सेल। ये मेरे पास मैंने कहा था ये इनर वॉल इसकी क्या है, थिक है, यहां पर ये थिक है इनर वॉल, और वो हमने रेडियली अरेंज सेलुलोज के माइक्रोफिब्रिल बनाए थे। कलर चेंज किया, कोई बात नहीं। अब देखो मैं क्या कह रहा हूं, क्या सीक्वेंस रहेगा। सबसे पहले water potential in guard cell क्या होगा? डिक्रीज होगा। सुन लो ध्यान से बेटा क्या हो रहा है। देखो वाटर पोटेंशियल इस गार्ड सेल में किसी तरीके से डिक्रीज होगा, और ये एक्सप्लेनेशन आती है के प्लस मैलेट थ्योरी से। वाटर पोटेंशियल गार्ड सेल में डिक्रीज हो गया, वाटर पोटेंशियल डिक्रीज होने से क्या हुआ, समझो ध्यान से, वाटर पोटेंशियल डिक्रीज हो गया गार्ड सेल में, उससे क्या हुआ बेटा, उससे पानी एंटर किया। तो फर्स्ट हुआ वाटर पोटेंशियल डिक्रीज, सेकंड हुआ पानी एंटर किया, तो फर्स्ट तो ये हो गया। सेकंड एंटर होगा, वाटर एंटर करेगा किसमें, एंटर इनटू गार्ड सेल। कहां से आ रहा है, From subsidiary cell. Subsidiary cell से हमारे पास गार्ड सेल में पानी आ गया। फिर थर्ड, थर्ड क्या होगा हमारे पास, गार्ड सेल बेटा, guard cell become turgid, turgid हो जाएगा पानी जाने से, फूलने लगेगा। और एनसीईआरटी लिखती है कि आउटर वॉल ऐसे बल्ज आउट हो जाएगी, इनर वॉल क्रीसेंट शेप ऐसे। देख रहे हैं आप, ये ये जो आउटर वॉल है, उसके बाद फोर्थ हम लिख रहे हैं कि ये जो आउटर वॉल है ये पीछे की तरफ फूल गई, तो आउटर वॉल हमारे पास क्या होगी, आउटर वॉल हमारे पास bulge out and inner wall become crescent shape. ये देखो इनर वॉल ऐसी हो गई, आउटर वॉल ऐसी हो गई। तो इसे हम क्या बोल रहे हैं बेटा, इसे हम क्या, देखो आउटर वॉल हमारे पास बल्ज आउट हो गई है ना, और इनर वॉल क्या हो गई, crescent shape, inner wall crescent shape हो गई, क्रीसेंट ऐसे, क्लियर। और हुआ है ऐसा बेटा कि outer wall bulge out, inner wall crescent shape. ये जो सेलुलोज के माइक्रोफिब्रिल थे, जब ये बल्ज आउट हुई इसने इसको खींच दिया, ये इलास्टिक थी ना ये वाली वॉल, ये वाली इनर वॉल इलास्टिक थी, तो जब ये बाहर गई तो इसने इसको अपने साथ खींच दिया। तो हम इस चीज को लिख सकते हैं कि सेलुलोज के माइक्रोफिब्रिल, सेलुलोज के माइक्रोफिब्रिल ने हेल्प करी, फिब्रिल ने क्या किया, हेल्प किया। तो देख रहे हैं ये पोर बड़ा हो गया यहां के कंपैरिजन में, तो हम कहेंगे स्टोमेटा ओपन हो गया। तो सीक्वेंस ये है कि वाटर पोटेंशियल गार्ड सेल में डिक्रीज होता है, उसमें क्या होगा, उसके बाद पानी एंटर करता है यहां से, उससे बाद क्या होगा बेटा हमारे पास आउटर वॉल पीछे की तरफ जाएगी जिसे हम कहेंगे बल्ज आउट, ठीक है। इनके बीच में कौन है, सेलुलोज का माइक्रोफिब्रिल जो इसे खींचेगा, क्लियर, जो इसे क्या करेगा, पुल करेगा, है ना, पुल करेगा। तो हम ये समझ पाए यहां पर कि वाटर पोटेंशियल डिक्रीज होने से पानी आएगा उसके अंदर। अब इंपॉर्टेंट ये है बेटा, इंपॉर्टेंट ये है कि क्लोजिंग कैसे हुई इसकी, है ना, क्लोजिंग बिल्कुल रिवर्स करते हैं जरा, क्लोजिंग कैसे हुई देखो जरा।
ये स्टोमेटा ओपन स्टेज में दिखा रहे हैं हम ऐसे, क्लियर। इसके आसपास मेरे पास ये सब्सिडरी सेल है, ये सब्सिडरी सेल है, ठीक है, और ये मेरे पास सेलुलोज के माइक्रोफिब्रिल, ये स्टोमेटल पोर है बेटा, स्टोमेटल पोर है ना, इसे स्टोमेटल पोर कहते हैं। अब देखो क्या होगा, वाटर पोटेंशियल यहाँ इंक्रीज करेगा, वाटर पोटेंशियल क्या होगा हमारे पास, इंक्रीज करेगा किसमें, इन गार्ड सेल। गार्ड सेल में वाटर पोटेंशियल इंक्रीज करेगा, उससे क्या होगा बेटा, वाटर मूव आउट, पानी मूव कर जाएगा किससे, आउट फ्रॉम गार्ड सेल। तो गार्ड सेल से पानी हमारे पास बाहर की तरफ मूव कर गया, यहाँ वापसी आ गया। अब क्या हो रहा है, सेल हो गया मेरे पास फ्लैसिड, सेल वापसी आ गया फ्लैसिड। अब देखो जरा, सेल जब फ्लैसिड आया तो ये जो है ये इलास्टिक थी ना, इलास्टिक, इसने अपनी शेप वापसी ले ली, सही है। तो हम लिख रहे हैं इसको, इनर वॉल क्या थी, इनर वॉल हमारे पास क्या थी, इलास्टिक थी, और उसने अपनी क्या करी, शेप रीगेन कर ली, शेप को रीगेन कर लिया, और फाइनली स्टोमेटा क्या हो गया, क्लोज हो गया। तो स्टोमेटा क्लोज हो गया, ये इंपॉर्टेंट चीज है। यहाँ पे जो आपको लाइनें याद रखनी है, पहला कि वाटर पोटेंशियल डिक्रीज हुआ, इंक्रीज हुआ, वो वाली बात, उसके बाद टर्जिड हुआ, टर्जिड के बाद बल्ज आउट, और inner cell become crescent shape. Closing वाले में आप कैसे याद करोगे, क्लोजिंग पढ़ रहे हैं हम लोग, अपोजिट चलेगा ना, वाटर पोटेंशियल यहाँ बढ़ेगा, पानी मूव करेगा, उससे सेल फ्लैसिड हो जाएगा। कौन से सेल की बात कर रहा हूं मैं, गार्ड सेल की। तो गार्ड सेल फ्लैसिड हो गया बेटा, उससे inner wall elastic shape regain हो गई और स्टोमेटा क्या हो गया, क्लोज हो गया। स्टोमेटा क्या हो गया, क्लोज हो गया। ये चीज समझ आ रही है, क्लियर। अब आपको एक चीज समझ रखनी है बेटा इसमें कि ये डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, क्लियर। मैकेनिज्म आपके सिलेबस में अब है नहीं, वो, वो है कि कौन सा आयन इसमें हेल्प करता है। तो एक थ्योरी है जो ये बताती है के प्लस मैलेट थ्योरी। ये वो थ्योरी थी जो एक्सप्लेन करती थी कि कैसे, कैसे वाटर पोटेंशियल इसमें डिक्रीज और इंक्रीज होता है। मैं रिपीट कर रहा हूं, हमने स्टार्ट ऐसे किया था कि वाटर पोटेंशियल गार्ड सेल में डिक्रीज, तो ये गार्ड सेल में वाटर पोटेंशियल डिक्रीज कैसे हुआ, इसके लिए एक पोटेशियम और मैलेट ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ये आपको याद रखना है। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है ओपनिंग क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा में कौन सा मिनरल हेल्प करता है, तो आप मार्क करेंगे पोटेशियम। क्लियर, ये चीज समझ आ रहा है। और ये मैकेनिज्म है हमारे पास ओपनिंग क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा का। क्लियर, ये चीज समझ आ रही है। अब हम बात कर सकते हैं बेटा कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करते हैं ओपनिंग और क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा को। ये Transpiration से मिलते जुलते ही होंगे, ठीक है। सबसे पहले हम लिखते हैं बेटा यहां पर हॉर्मोन्स। कौन से ऐसे हॉर्मोन्स हैं जो स्टोमेटा को बंद कर सकते हैं? सबसे पहले एब्सिसिक एसिड, ये स्टोमेटा को क्लोज करता है, ठीक है। ये स्टोमेटा को क्या करता है? क्लोज करता है। साइटोकाइनिन, ये स्टोमेटा को ओपन करता है, ठीक है। तो हॉर्मोन्स में आ गया हमारे पास एबीए और साइटोकाइनिन। एबीए क्या करेगा? स्टोमेटा को क्लोज कर देगा और साइटोकाइनिन उसको क्या कर देगा? स्टोमेटा को ओपन कर देगा। सेकंड हमारे पास था, सेकंड हमारे पास होगा, देखो फर्स्ट हो गया हॉर्मोन्स, है ना। सेकंड होती है बेटा मेरे पास लाइट। लाइट क्या करती है? देखो इन plants जिसमें स्टोमेटा लाइट से ओपन होते हैं, स्टोमेटा ओपन होते हैं डे टाइम में, दिन रात में बंद हो जाते हैं डे टाइम, उन्हें हम कहते हैं फोटो एक्टिव स्टोमेटा, फोटो एक्टिव। और कुछ ऐसे प्लांट हैं, सम एक्सेप्शन है, सम प्लांट में दिन में बंद रहते हैं, स्टोमेटा रात में खुलते हैं, स्टोमेटा ओपन इन नाइट, तो उनको हम कहेंगे स्कोटो एक्टिव, है ना, स्कोटो एक्टिव। और जब हम बात करते हैं लाइट की, जब हम बात करते हैं लाइट की तो कौन सी लाइट बेटा? हम कहते हैं ब्लू एंड रेड दोनों इफेक्टिव हैं और उसमें ब्लू ज्यादा है। इसमें भी अगर आपको इससे कोई पूछ ले तो ब्लू ज्यादा है। क्लियर? लाइट के बाद बेटा टेम्परेचर, टेम्परेचर जो है उस पे स्टोमेटा ओपन होता है, टेम्परेचर कैन ओपन स्टोमेटा। एक, एक बेटा बात यहां पर बताऊंगा आपको, एकदम सुनना ध्यान से, कि एक ऐसा टेम्परेचर जिसपे स्टोमेटा खुले ही नहीं, जैसे 10 डिग्री से अगर कम टेम्परेचर है, 10 डिग्री से कम, तो स्टोमेटा नॉर्मली नहीं खुलता। क्लियर? इसके अलावा हम बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो बात कर सकते हैं CO2 कंसंट्रेशन की। ये एनसीईआरटी ने, सॉरी, ये NEET में आया हुआ क्वेश्चन है कि अगर CO2 कंसंट्रेशन लीफ में ज्यादा है, अगर CO2 ज्यादा है तो मुझे बाहर से नहीं चाहिए। समझ आ रहा है? इफ CO2 कंसंट्रेशन हाई है, इफ CO2 कंसंट्रेशन हाई है तो मुझे बाहर से नहीं चाहिए। तो इसका मतलब इनसाइड लीफ अगर CO2 कंसंट्रेशन हाई है तो स्टोमेटा बंद कर दो। समझ आ गई बात? तो inside leaf, inside leaf stomata, अगर inside leaf CO2 concentration हाई तो मेरे पास क्या कर दो, स्टोमेटा क्लोज कर दो बेटा। यही क्वेश्चन आया था NEET में, क्लियर, कि CO2 का क्या इफेक्ट होता है स्टोमेटा पे। अगर अंदर ज्यादा है CO2 तो हम क्या करेंगे, स्टोमेटा बंद कर देते हैं। कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जिन्हें जिन जो जो हम एज अ वीडीसाइड यूज कर लेते हैं बेटा, एज अ वीडीसाइड यूज कर सकते हैं, जिन्हें हम एंटी ट्रांसपेरेंट कहते हैं, एंटी ट्रांसपेरेंट्स कह देते हैं। एंटी ट्रांसपेरेंट्स क्या होते हैं, जैसे हम लोग लिख देते हैं पीएमए, फिनाइल मर्क्यूरिक एसिड, ये क्या करता है, स्टोमेटा बंद कर देता है। फिनाइल मर्क्यूरिक एसिड, ये स्टोमेटा क्लोज करते हैं। इनका क्या काम है, ये स्टोमेटा बंद कर देते हैं बेटा, स्टोमेटा क्लोज कर देते हैं। ठीक है, क्लियर, यहां तक समझ आ गई बात, ठीक है। अच्छा, एक टेस्ट होता है जिसे कोबाल्ट क्लोराइड टेस्ट कहते हैं। कोबाल्ट क्लोराइड टेस्ट के थ्रू हम पता कर सकते हैं कि कैसे स्टोमेटा, कितने स्टोमेटा खुले हुए हैं। एक्चुअल में कोबाल्ट क्लोराइड क्या होता है, वो पिंक कलर का होता है एक्वस फॉर्म में। हम उसमें पेपर डिप करते हैं और उसको सुखा देते हैं, पेपर को ड्राई करते हैं, व्हाइट हो जाता है। मैं रिपीट कर रहा हूं, कोबाल्ट क्लोराइड जो होता है पिंक कलर का होता है एक्वस फॉर्म में, उसमें पेपर डिप करते हैं, उसको ड्राई करते हैं, वो व्हाइट हो जाता है। लीफ के नीचे लगाते हैं तो वहां से ड्रॉप्स निकलती हैं, Transpiration, तो दोबारा से पिंक स्पॉट्स आ जाते हैं, पिंक स्पॉट्स आ जाते हैं, तो हम कहते हैं उतनी ज्यादा स्टोमेटा खुले हुए हैं या उतनी ज्यादा Transpiration हो रही है। तो एक एनसीईआरटी ने नाम लिखा है, नोट में बता रहा हूं आपको, cobalt chloride test to find transpiration, है ना। Transpiration पता करने के लिए एक टेस्ट होता है कोबाल्ट क्लोराइड टेस्ट, के किस रेट से Transpiration हो रही है। क्लियर, ये आपका बेटा अब तक पानी का transport कंप्लीट करता है। क्लियर, पानी के transport को कंप्लीट करता है। अब हमने क्या पढ़ना है, मिनरल transport पढ़ना है। ठीक है, हम क्या देखने वाले हैं बेटा, मिनरल transport. और मिनरल का जो transport है उसमें हम लोग फर्स्ट बात करेंगे मिनरल के अपटेक की। हम किसकी बात करेंगे, मिनरल कैसे एंटर किया, ये फर्स्ट है। क्लियर, मिनरल transport में फर्स्ट हम बात करने वाले हैं मिनरल के अपटेक की। मिनरल आया कैसे, है ना, मिनरल किस तरीके से आया, उसके अपटेक की हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपके लिए ये रूट बना रहा हूं ऐसे, इसके साथ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा, ध्यान से देखेंगे। ये रूट हेयर हो सकती है, देखिए ध्यान से, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा, बहुत ध्यान से देखेंगे आप। ये रूट है, है ना, ये इसके साथ मेरे पास ये रूट हेयर होगी यहाँ पर ऐसे, ठीक है। अब देखना इस चीज को एक बार जो मैं बताने जा रहा हूँ। ये रूट हेयर है बेटा, यहाँ पर रूट हेयर, ठीक, ध्यान से देखें इसे, इंपॉर्टेंट है। देखो सबसे पहले मिनरल एंटर कैसे करता है, सबसे पहले चीज याद रखो बेटा, एनसीईआरटी बोलती है इसको, soil is a dilute solution as compare to inside, concentration कम होती है सॉइल में। मैं कंसंट्रेशन की बात कर रहा हूं, अमाउंट की बात नहीं कर रहा। Soil is a dilute solution, पहला पॉइंट याद रखना। दूसरा, mineral always absorb in a ionic form, हमेशा किसमें होगा, always absorb in a ionic form. Mineral हमेशा आयनिक फॉर्म में एब्जॉर्ब होगा और कोई फॉर्म नहीं है जिसमें मिनरल क्या होगा, एब्जॉर्ब हो। Mineral always absorb in ionic form, है ना, मिनरल हमेशा आयनिक फॉर्म में एब्जॉर्ब होगा। सॉइल एक डाइल्यूट सॉल्यूशन है और mineral always absorb in a ionic form, in a ionic form. Mineral always absorb in ionic form. Clear हो गई बात? सॉइल एक डाइल्यूट सॉल्यूशन है। क्लियर, यहां तक समझ आ गई? थर्ड सुनो बेटा, थर्ड सुनो, थर्ड सुनो, थर्ड ये है हमारे पास, है ना, ये हो गया। थर्ड ये है बेटा, थर्ड ये है कि मिनरल हमेशा आयनिक फॉर्म में एब्जॉर्ब हो रहा है, सॉइल एक डाइल्यूट सॉल्यूशन है। ठीक, थर्ड पॉइंट ये है बेटा कि हमारे पास मिनरल का एब्जॉर्प्शन, ये देखो ये याद करने वाली बात है और समझो इस बात को कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। मिनरल एब्जॉर्प्शन एक्टिव और पैसिव दोनों है। एक्टिव और पैसिव मतलब चैनल और पंप से दोनों से होगा, बोथ है, बट ज्यादा क्या है बेटा, मोर एक्टिव है। ज्यादा क्या होगा, मोर एक्टिव। इस बात को बिल्कुल दिमाग में बिठा लो। क्लियर? लाइन चेक करो, एनसीईआरटी कहता है कि एनर्जी भी लग सकती है और वैसे भी कर सकते हैं, क्योंकि डाइल्यूट सॉल्यूशन है, अगेंस्ट कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट ले जाना है, इसीलिए मेनली एक्टिव होगा। मिनरल क्या होगा, मेनली एक्टिव। क्लियर? उसके बाद हमने क्या बोला बेटा, मिनरल को एक बार हमने एब्जॉर्ब कर लिया तो वो पानी के साथ मूव करेगा। Once mineral absorb, it move along with, it move along with transpiration stream. किसके साथ मूव कर रहा है, अलोंग विद transpiration स्ट्रीम के साथ, है ना। Transpiration स्ट्रीम मतलब पानी के साथ मूव करता है। अब एक लाइन यहीं पर लिखी है मिनरल वाले टॉपिक में कि एंडोडर्मिस के जो सेल्स हैं वो चेक करते हैं। एंडोडर्मिस के जो सेल्स होते हैं बेटा, एंडोडर्मिस के जो सेल्स हैं वो चेक करते हैं, check concentration and amount of solute, मतलब कौन सा सॉल्यूट कितना जाएगा और नहीं जाएगा, मतलब चेक करते हैं टाइप। अगर मैं प्रॉपर वर्ड लिखूं टाइप आएगा, type and amount of solute. ये चीज समझो बेटा, एंडोडर्मिस में सुबिरिन लगाकर ये चेकिंग होती है, उसे फोर्स, लास्ट क्लास में बोला था मैंने, फोर्स करते हैं कि तू भैया ऐसा कर मेम्ब्रेन पार कर, तो फोर्स करते हैं क्या करने को कि कौन सा मिनरल उसको मेम्ब्रेन पार करने को। और हमारे पास टाइप एंड अमाउंट, ये चेकिंग कहां होती है? एंडोडर्मिस में। अब हमारे पास मिनरल क्या होगा, पानी के साथ ऊपर जाएगा। तो अब हम देखेंगे सेकेंड पार्ट इसका, जिसमें हम लोग बात करेंगे मिनरल का transport, क्योंकि मिनरल एब्जॉर्ब करने के बाद उसका हमें क्या करना है, transport करना है। ध्यान से सुनना बेटा, मिनरल जहां पहुंचता है उसे कहते हैं सिंक। सिंक ऑफ मिनरल का मतलब होता है कि मिनरल कहां पहुंचा, point at which mineral reach, ठीक है। तो सिंक ऑफ मिनरल क्या है? सिंक ऑफ मिनरल का मतलब मिनरल फाइनली पहुंचेगा कहां। अगर मैं बात करता हूं सिंक ऑफ मिनरल, तो मिनरल कहां पहुंचेगा? मिनरल पहुंचेगा यंग लीफ, उसको मिनरल चाहिए। उसके अलावा फ्लावर को मिनरल चाहिए, बड को मिनरल चाहिए, डिवाइडिंग सेल, कैम्बियम, कैम्बियम होते हैं ना डिवाइडिंग सेल, उनको मिनरल चाहिए, समझ आ रहा है? फ्रूट को मिनरल चाहिए। तो ये वो लोकेशंस हैं जहां पर मिनरल पहुंचता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, सिंक। अब देखो एनसीईआरटी ने लिखा है, देखो मिनरल कैसे आ रहा है, बल्क फ्लो मास फ्लो से आ रहा है, है ना, मतलब पानी के साथ मूव कर रहा है, ठीक है। एक बार मिनरल कहां पहुंच गया, इनके पास। अब क्या करेंगे, इनको मिनरल देंगे। ये देना जो है, जिसे हम कहते हैं, जिसे हम कहते हैं कि ये मिनरल जो है यहां पर हम डिलीवर कर रहे हैं, ठीक है। तो हम ये बोल रहे हैं बेटा कि जो मिनरल का हम यहाँ पर, अ, इसको पास ऑन कर रहे हैं मिनरल को, तो हम ये कह रहे हैं बेटा अनलोडिंग, वर्ड यूज कर रहे हैं अनलोडिंग। अनलोडिंग का मतलब इस जगह पर मिनरल देना। तो अनलोडिंग ऑफ मिनरल क्या है, ये मेन पॉइंट है आपका, एक्टिव और पैसिव दोनों है, मतलब एनर्जी भी लग सकती है और डायरेक्टली भी दे सकते हैं। अनलोडिंग ऐसी होगी। अनलोडिंग कहां कर रहे हैं, इन जगह पर, यहां पर मिनरल देने, ठीक है, क्लियर। मिनरल हमें यहां पर देने हैं। दूसरी बात बेटा, अगर मैं बात करता हूं फॉर्म की, किस फॉर्म में मिनरल transport हुआ, फॉर्म ऑफ मिनरल transport, तो यहां पर आपको समझ आना चाहिए कि मिनरल दो फॉर्म में transport हो सकता है। कौन सी फॉर्म की बात कर रहे हैं, एक हो सकता है इनऑर्गेनिक। अगर मैं इनऑर्गेनिक की बात करता हूं तो मेरे पास NO3 minus, NO2 minus, ये नाइट्रोजन की इनऑर्गेनिक फॉर्म है। दूसरा मैं बात कर सकता हूं ऑर्गेनिक फॉर्म में। ऑर्गेनिक फॉर्म का मतलब है अमीनो एसिड नाइट्रोजन के लिए। ये दोनों मैंने किसके लिए बोला है, नाइट्रोजन के लिए। तो आपने यहां पर क्या सीखा, आपने ये सीखा कि मिनरल का transport can be, can be occurred in form of organic and inorganic, दोनों फॉर्म में पॉसिबल है। तो मैं लिख रहा हूं इस बात को बेटा, मिनरल का transport is possible, is possible in both organic and inorganic. दोनों पॉसिबल है, ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक, क्लियर। और नाइट्रोजन के लिए मेनली ऑर्गेनिक होता है, नाइट्रोजन के लिए ऑर्गेनिक ज्यादा होता है, ऑर्गेनिक ज्यादा होता है इनऑर्गेनिक के कंपैरिजन में। अगर मैं कुछ और मिनरल्स की बात करूं, जैसे कि आपके पास फॉस्फोरस है, फॉस्फेट मेरे पास कैसी फॉर्म हो गई, फॉस्फेट मेरे पास हो गई कौन सी फॉर्म, इनऑर्गेनिक, लेकिन न्यूक्लियोटाइड की फॉर्म में होगा तो वो ऑर्गेनिक होगी। तो हमने क्या सीखा यहां पर, हमने ये सीखा कि मिनरल के फॉर्म जो है वो क्या हो सकती है, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक। अनलोडिंग कहाँ होगी, लीफ, फ्लावर, बड वगैरह में। और अनलोडिंग एक्टिव पैसिव दोनों हो सकती है। अनलोडिंग क्या हो सकती है, एक्टिव पैसिव दोनों हो सकती है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज सुनो, देखो बेटा, हमें ये लगता है, सवाल ये है कि मिनरल सिर्फ जाइलम से transport होता है क्या? मिनरल का जो transport है, मिनरल का हम बात कर रहे हैं transport की, तो सवाल ये है बेटा, सवाल ये है कि अकर ओनली थ्रू जाइलम, ऐसा होता है क्या? देखो दोनों पॉसिबिलिटीज हैं यहां, जाइलम भी हो सकता है, फ्लोएम भी हो सकता है। चलो बेटा देखते हैं एक बार जरा मिनरल का transport कैसे होता है, एक डिस्कशन छोटा सा ये देख लेते हैं हमारे पास। एक्चुअल में क्या होता है बेटा, अगर हम मिनरल के transport की बात करें तो हम ये देखते हैं कि वो होता है अकर ओनली थ्रू जाइलम या फ्लोएम से भी हो सकता है। इसको देख लेते हैं एक बार जरा जल्दी से। एक्चुअल में क्या होता है बेटा, एक्चुअल में क्या होता है कि जो मिनरल का transport है, मिनरल का जो transport है वो अगर जाइलम से होगा तो वो यूनिडायरेक्शनल होगा। अगर हम बात करेंगे जाइलम से तो वो क्या होगा, यूनिडायरेक्शनल होगा। वो कैसे होगा, यूनिडायरेक्शनल होगा। समझ लो इस बात को, जाइलम से होगा तो यूनिडायरेक्शनल होगा। अगर वो फ्लोएम से होगा, ध्यान रखो बेटा इस बात को, अगर फ्लोएम से होगा तो हम फ्लोएम से कैसे मूव कर सकते हैं, ये देखो बेटा, ये ओल्ड लीफ है। अब ओल्ड लीफ क्या होती है, गिरने से पहले अपने सारे मिनरल जितने मैक्सिमम पॉसिबल है उसको यंग लीफ में सेंड कर देती है। समझो इस बात को, तो वो फ्लोएम के थ्रू हो रहा है। तो फ्लोएम क्या होता है, मल्टी डायरेक्शनल पॉसिबल है, कहीं भी भेज सकते हैं मिनरल को, है ना, कहीं भी भेजा जा सकता है। और वो कैसे भेजते हैं बेटा, ओल्ड लीफ से यंग लीफ में। तो ओल्ड लीफ से यंग लीफ में अगर मुझे भेजना हो तो मैं क्या यूज करता हूं? फ्लोएम। लेकिन रूट से अगर मुझे बाकी जगह सेंड करना है रूट से, तो वो मैं जाइलम यूज करूंगा जो यूनिडायरेक्शनल होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है डायरेक्शन को लेके कि मिनरल हमारा सिर्फ जाइलम से नहीं जाता, it can be transported through phloem also. Clear? ये इंपॉर्टेंट बात है। और मिनरल जो है बेटा हमारे पास, ऐसा ऐसा कुछ लोगों को लगता है कि xylem is for mineral, phloem is for food, ऐसा नहीं है। फ्लोएम से और चीजें भी मूव करती हैं, हार्मोन्स, फूड, इन चीजों का भी transport पॉसिबल है। अब हम देखने वाले हैं बेटा यही चीज कि फ्लोएम किन चीजों का transport करता है, ठीक है, क्लियर। फ्लोएम किन चीजों का transport करता है उसको डिस्कस करेंगे और एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं फ्लोएम में जिसे हम कहते हैं phloem transport source and sink concept, है ना। इसे कई बार मुंच मॉडल भी बोलते हैं साइंटिस्ट के नाम पे। क्या बोलते हैं हम लोग? मुंच मॉडल। देखो बहुत इंपॉर्टेंट है ये। एनसीईआरटी ने सोर्स और सिंक कॉन्सेप्ट बताया है। मान लो आपके पास ये पाइप है, इस पाइप का नाम फ्लोएम है, that pipe, that tube is phloem. इसे मैं सोर्स कह रहा हूं और इसे मैं सिंक कह रहा हूं। सोर्स और सिंक कॉन्सेप्ट क्या है, बहुत ध्यान से सुनना बेटा। देखो सोर्स वो होता है जहां से फूड मूव करता है, from where food is mobilised. Food को क्या करते हैं, food, from where food is हमारे पास मोबिलाइज्ड, जहां से हम फूड को मूव करते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, सोर्स बोलते हैं। उसे हम क्या बोलेंगे, सोर्स। सोर्स वो जगह है जहां से फूड को मूव करते हैं। वो कौन सी जगह होती है, नॉर्मली लीफ। नॉर्मली मेरे पास क्या है, लीफ। सिंक वो जगह है, जैसे इसे मैं सिंक कह रहा हूं, सिंक वो है बेटा जहां फूड पहुंचता है। तो सिंक क्या होगा, जहां पर फूड मेरे पास रिक्वायर है, जहां पर वो जा रहा है, ठीक है। वो नॉर्मली क्या होता है, रूट है, क्योंकि खाना लीफ बनाती है और वो सिंक पे भेजती है, किसके थ्रू, फ्लोएम के थ्रू। अब इंपॉर्टेंट ये है यहां पर, ये सोर्स और सिंक हमारे पास फिक्स नहीं है। ऐसा नहीं है कि लीफ मेरे पास हमेशा सोर्स है। क्लियर, हमारी बात समझना ध्यान से बेटा, मैं इस चीज को ऐसे बता रहा हूं। ये मान लो आप कोई ट्री ले लो, ध्यान से देखो बेटा, आप मान लो कोई ट्री बना लो ऐसे, है ना, आप कोई ट्री बना लो, इस चीज को समझो। किसी नॉर्मल ट्री की बात करते हैं, नॉर्मल ट्री की बात करते हैं तो उसमें मेरे पास, उसमें मेरे पास ये जो है बेटा, ये जो है हमारे पास, इस चीज को समझे, ये नॉर्मल ट्री है हमारे पास, तो ये सोर्स है, सोर्स क्या हो गई? लीफ। रूट क्या हो गई? रूट हो गई सिंक। लेकिन अगर मैं ऐसी कंडीशंस देखूं जब ट्री पर कोई भी लीफ नहीं है, इस तरह की कंडीशंस जहां पर सिर्फ ब्रांचेस हैं, लीफ गिर चुकी है, उस केस में ये, ये उस केस में क्या होगा, खाना स्टोर है मेरे पास रूट में, तो रूट से वो खाना वापसी यहां जाता है ताकि नई लीफ बन सके। तो रूट उस केस में क्या हो गई? सोर्स। और यहां पर जो डिवाइडिंग सेल्स हैं, जो मेरिस्टेमेटिक सेल्स हैं, वो डिवाइडिंग सेल्स क्या हो गए? सिंक, ताकि दोबारा लीफ बना सके। इसे हम कह रहे हैं अर्ली स्प्रिंग। तो अर्ली स्प्रिंग में सोर्स और सिंक अलग-अलग है, तो इसका मतलब ये हो गया सोर्स और सिंक जो है it is not a fix concept, it can get change. वो बदल सकता है। कैसे बदल सकता है? कि जरूरत के हिसाब से उसमें बदलाव आ सकता है। क्लियर? जरूरत के हिसाब से उसमें चेंज आ सकता है। ठीक है, अब हम देखते हैं बेटा फ्लोएम transport कैसे करते हैं। ध्यान से देखना इंपॉर्टेंट है। देखो मैंने, अ, मैकेनिज्म बता रहा हूं फ्लोएम transport का, और उस मैकेनिज्म को हम नाम देते हैं pressure flow. Pressure flow mechanism बोलते हैं। और क्या है जरा देखते हैं बेटा, ध्यान से देखना आप। ये मैंने आपका फ्लोएम बना दिया ऐसे, सीव ट्यूब है ये, दिस इज सीव ट्यूब। ठीक है, सीव ट्यूब के पास में हमारे साथ एक सेल होता है, दैट इज कंपेनियन सेल, और ये लीफ का सेल है जो खाना बनाएगा, दैट इज मीजोफिल सेल। ये वो लीफ का सेल है जो फूड बनाता है, जो पैलिसेड स्पॉन्जी पैरेन्काइमा कहते हैं। ठीक है, ये सीव ट्यूब हो गया। सीव ट्यूब जो है बेटा, सीव ट्यूब जो है यहां से ये इसमें पोर है ऐसे, क्लियर, ऐसे पोर है, और ये जो सीव ट्यूब है यहां से मेरे पास मान लो मैंने ये सिंक लिख दिया, सिंक मेरे पास रूट का सेल होगा। ठीक है, और इसके पास में मेरे पास ये जाइलम का पाइप है। ठीक है, इनमें वैक्यूल भी होता है बड़ा सा, वो हम अभी नहीं बना रहे हैं, वैक्यूल होता है लार्ज सेंट्रल वैक्यूल। देखो सीक्वेंस क्या रहेगा। सबसे पहले इसने फूड बनाया, फूड बनाकर एक्टिवली इसमें डाला। तो फर्स्ट स्टेप हम क्या लिख रहे हैं बेटा, फर्स्ट स्टेप लिख रहे हैं हम लोग कि मीजोफिल सेल ने, मीजोफिल सेल ने क्या किया, एक्टिवली फूड को transport किया किसमें, transport इनटू कंपेनियन सेल, और फिर कंपेनियन सेल ने उसको आगे सीव ट्यूब में, और ये भी उसने एक्टिवली किया, एक्टिवली मतलब एनर्जी खर्च करके। तो जरा एक बार सीक्वेंस पकड़ते हैं हम लोग, है ना। हमने ये लिखा एक्टिवली, ये खाना है बेटा, ये फूड है जिसको एक्टिवली कंपेनियन सेल में डाल दिया, ये कंपेनियन सेल है, ये क्या है हमारे पास, कंपेनियन सेल।
और ये मेरे पास कौन सा है, ये जाइलम है यहां पर, और ये सीव ट्यूब है। फ्लोएम का कौन सा पार्ट है, सीव ट्यूब। क्लियर? हाँ, अब देखो सबसे पहला सीख ध्यान से सुनना, ये एनसीईआरटी में मेंशन है। इसने एनर्जी खर्च करके खाने को यहां डाल दिया कंपेनियन सेल में। किसने डाला? मीजोफिल सेल ने। फिर कंपेनियन सेल से खाने को यहां डाल दिया, फूड को यहां डाल दिया। ये सेकंड स्टेप मान लेते हैं। फूड कहां आ गया मेरे पास? फूड आ चुका है किसमें? सीव ट्यूब में। ये सेकंड स्टेप हो गया। इससे वाटर पोटेंशियल डिक्रीज हो गया बेटा। इससे क्या हो गया हमारे पास? वाटर पोटेंशियल डिक्रीज हो गया। समझ लो इस बात को। इससे वाटर पोटेंशियल क्या हुआ? वाटर पोटेंशियल डिक्रीज हो गया। ये थर्ड पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट है कि फूड को एक्टिवली यहां डाल दिया, तो third point water potential decrease हो गया। फोर्थ पॉइंट है पानी एक्टिवली आया, पानी सॉरी पानी अब मूव करेगा ना, वाटर पोटेंशियल डिक्रीज यहां हाई है, तो पानी जाइलम से फ्लोएम में आ गया। कहां आ गया? सीव ट्यूब में। उससे क्या हुआ बेटा? उससे हमारे पास एक पुश जनरेट हुआ। पुश समझते हो, एक धक्का लगा उस पे पानी और फूड पे, वो हमारे पास यहां मूव किया। ये सिक्स स्टेप है। फिर एक बार देखो, एनर्जी खर्च करके खाने को यहां ले आए, मीजोफिल सेल ने खाना बनाया सोर्स, उसने पहले दिया कंपेनियन सेल को, कंपेनियन सेल ने एनर्जी खर्च करके यहां ले आया। फिर उसके बाद क्या हुआ, यहां वाटर पोटेंशियल डिक्रीज हो गया, सॉल्यूट है ना फूड, फूड क्या है सॉल्यूट, उसने अपने यहां पर ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ा दिया, वाटर पोटेंशियल डिक्रीज कर दिया। उसके बाद क्या हुआ, पानी जाइलम से यहां आ गया, यहां एक पुश बन गया। पुश मतलब एक धक्का बनेगा उस पर, उस पुश ने खाने और पानी को यहां मूव करा दिया, वहां मूव करा दिया जहां पर सिंक है, ठीक है, फूड यहां आ गया पानी के साथ। फिर एनर्जी खर्च करके एक्टिवली, एक्टिवली एनर्जी खर्च करके फूड को यहां डंप करेंगे, सिंक में देंगे, जिसे अनलोडिंग कह रहे हैं। तो आप देखो एक चीज दिमाग में बिठाओ, अपलोडिंग, अपलोडिंग मतलब खाना सीव ट्यूब में लाना, ठीक है, सोर्स टू सीव ट्यूब, है ना। और अनलोडिंग, अनलोडिंग क्या है बेटा हमारे पास, सीव ट्यूब टू क्या, सीव ट्यूब टू सिंक। ये मेरे पास क्या है बेटा, ये मेरे पास दोनों एक्टिव हैं, ये भी एक्टिव है, ये भी एक्टिव है, ये दोनों मेरे पास एक्टिव हैं। पैसिव क्या है, पैसिव है ये सीव ट्यूब की मूवमेंट, है ना, क्लियर। अब देखो ये यहां गया, उससे यहां वाटर पोटेंशियल है, सेवन स्टेप हो गया बेटा। एट्थ क्या हुआ, वाटर पोटेंशियल इंक्रीज, सॉल्यूट चला गया, वाटर पोटेंशियल इंक्रीज, पानी वापसी आ गया जाइलम में। कुछ लोग कहते हैं जाइलम फ्लोएम में एक्सचेंज नहीं होता, ये हो रहा है, देख लो आप ध्यान से, मैं रिपीट कर देता हूं, याद करना, एनसीईआरटी पढ़ना प्रॉपरली। फूड एक्टिवली यहां मूव किया, एक्टिवली यहां आया, वाटर पोटेंशियल डिक्रीज, पानी यहां आया, एक पुश बन गया, उसने यहां मूव करा, एक्टिवली मतलब यहां निकाल दिया फूड को, उससे क्या हुआ, वाटर पोटेंशियल इंक्रीज, पानी वापसी चला गया।
पानी वापसी चला गया किसमें, उसमें जाइलम में, ठीक है। इस तरीके से transport कर रहा है, ठीक। इसमें लोडिंग और ये, ये क्या है, एक्टिव है, लेकिन सीव ट्यूब में एनर्जी नहीं लग रही है, पुश के थ्रू हो रहा है। तो सीव ट्यूब में क्या है बेटा, सीव ट्यूब लिविंग है, तो मूवमेंट हो गई सिम्प्लास्ट और पुश हो रहा है। पुश समझ में आता है, फूड को पुश कर रहे हैं, तो पॉजिटिव प्रेशर है, और एनसीईआरटी कहती है पॉजिटिव प्रेशर है, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, pressure flow mechanism, pressure flow hypothesis, ठीक है। बल्क फ्लो मास फ्लो में ही प्रेशर फ्लो नाम आता है इसका। पुश है जिसका नाम क्या है, पॉजिटिव प्रेशर। उसके बाद आप कह सकते हो बेटा इसमें पुश का मतलब पॉजिटिव प्रेशर है, सिम्प्लास्ट है और पैसिव होगा। आप में से बहुत सारे गलत भी पढ़ते हैं इसे, एक्टिव मानते नहीं, सिर्फ ये, ये एक्टिव है, सॉरी लोडिंग और अनलोडिंग एक्टिव है, लेकिन ये मूवमेंट पैसिव है। क्लियर हो गई बात, सही है। ये फ्लोएम का transport है। इसके बाद बेटा हम लोग बात करेंगे एक एक्सपेरिमेंट की। आप देख सकते हैं ये डायग्राम उसको एक्सप्लेन भी कर रहा है, पानी जाइलम से मूव कर रहा है ऐसे, ठीक है। उसके बाद पानी वापसी आ रहा है, देख रहे हैं ये सिंक पे खाना भेज दिया हमने, ये, ये डायग्राम है जो एक्सप्लेन कर रहा है, ठीक है। उसके बाद एक एक्सपेरिमेंट है बेटा, गर्डलिंग एक्सपेरिमेंट। आप ये गर्डलिंग एक्सपेरिमेंट क्या है सुनना ध्यान से। हमारे पास नॉर्मली मान लो एक स्टेम है, ये एक्चुअल में क्या बताता है, डायरेक्शन ऑफ फूड बताता है, ठीक है। फूड किससे जाता है, फ्लोएम से। कहां से जाता है, फ्लोएम से जाता है। मेरे पास मैंने ये एक स्टेम बना दी, इसमें बाहर ये फ्लोएम है, बाहर ये फ्लोएम है, अंदर जाइलम है। ये जो मैं ग्रीन से दिखा रहा हूं, दिस इज जाइलम, अंदर जाइलम है ऐसे, और स्टेम के अंदर डेड होता है बेटा पार्ट, जिसे हम हार्टवुड कहते हैं, ये अंदर का पार्ट डेड है। ये मैंने एक स्टेम बना रखी है, ये मेरे पास डेड पार्ट है, डेड है ये। और ये चीज क्या है, ये है फ्लोएम और ये क्या है, जाइलम। गर्डलिंग एक्सपेरिमेंट का मतलब होता है आप इसको ऐसे कट कर रहे हैं ऐसे, मतलब आपने फ्लोएम काट दी इसकी। अब देखो ध्यान से मैंने क्या बनाया है, बाहर फ्लोएम बनाया, अंदर जाइलम बनाया। तो गर्डलिंग एक्सपेरिमेंट का एग्जैक्ट मीनिंग ये है कि आपने इसको इस तरीके से कट कर दिया है, फ्लोएम ऐसे कट कर दिया गोलाई में, ये देख रहे हो, इस तरीके से फ्लोएम कट कर दिया है। जाइलम अपनी जगह वैसे का वैसा है, जाइलम वैसे का वैसा है, आपने फ्लोएम काट दिया ना। जाइलम हमारे पास ऐसे का ऐसा, ये जाइलम है, ठीक है, ये हमारे पास जाइलम है जो ऐसे का ऐसा है। मैंने क्या कट कर दिया, बीच में ऐसे सर्कल में फ्लोएम रिमूव कर दिया, देख रहे हो, ये ये फ्लोएम था, ये फ्लोएम था, ये फ्लोएम रिमूव कर दिया। कुछ टाइम के बाद खाना देखो, फ्लोएम से खाना ऊपर से नीचे आता है, कुछ टाइम के बाद फूड यहाँ एक्यूमुलेट हो जाएगा। गर्डलिंग एक्सपेरिमेंट इसलिए किया जाता है, देखो खाना अगर ऊपर से नीचे आ रहा है फ्लोएम में तो यहाँ पर एक्यूमुलेट हो जाएगा, ऐसे तो एक्यूमुलेट हो जाएगा। समझना ध्यान से एनसीईआरटी क्या कहती है। एनसीईआरटी कहती है गर्डलिंग एक्सपेरिमेंट डायरेक्शन बताता है किसके transport की, फ्लोएम की। अगर खाना ऊपर से यहाँ आ रहा है तो खाना यहाँ इकट्ठा होगा, नीचे से जा रहा होता तो यहाँ इकट्ठा होता। क्लियर? ये देख रहे हो यहाँ पे दिखा रहे हैं, यहाँ फूड इकट्ठा होगा। दूसरी बात, दूसरी बात, अगर ये पार्ट नहीं जुड़ा, ये फ्लोएम नहीं जुड़ा, तो क्या होगा, फूड जाना बंद हो जाएगा। अगर फूड जाना बंद हो जाएगा तो फूड किसके लिए जा रहा था, रूट के लिए। तो सबसे पहले रूट मरेगी, तब मेरे पास शूट मरेगी, क्योंकि शूट को तो पानी मिल रहा है, तो रूट डाइज फर्स्ट, क्योंकि खाना किसके लिए जा रहा है, ये ये रूट के लिए जा रहा है ना, तो रूट में जो भी खाना था कुछ दिन में यूज हो जाएगा, and then finally root dies, उसके बाद शूट मर जाएगी। क्लियर हो गई बात? डन, ठीक है। अब हम क्या देख रहे हैं बेटा, अब हम क्या देख रहे हैं, अब हम कुछ क्वेश्चंस देखेंगे जो हमारे पास NEET में आते हैं, वो ये हैं, आप देख लें ध्यान से। transport in plants के कुछ क्वेश्चन हमने बोला था डिस्कस करेंगे चैप्टर के लास्ट में, देख लो। Water potential of pure water, मैंने क्या बोला था, इसमें सॉल्यूट पोटेंशियल जीरो है और प्रेशर किसके बराबर है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, जिसे जीरो लेते हैं, लेते हैं। तो वाटर पोटेंशियल प्योर वाटर का क्या आएगा, जीरो। याद आया? ठीक है, तो ये आ गया बेटा हमारे पास। सेकंड क्वेश्चन NEET 2017 का है, देखो ओपनिंग ऑफ स्टोमेटल अपर्चर, कौन स्टोमेटल को खोलेगा, डिक्रीज नहीं, आज ही पढ़ा हमने, इंक्रीज चाहिए मुझे टर्जिडिटी। रेडियल ओरिएंटेशन ये चेक कर सकते हैं, लॉन्गिट्यूडनल नहीं था बेटा, हमने कैसे बनाए थे, रेडियल बनाए थे, तो ये नहीं है। Contraction of outer wall of guard cell, वो बल्ज आउट था, तो हमारे पास ये आएगा बेटा radial, radial orientation of cellulose microfibril, है ना, ये आएगा। उसके बाद रूट प्रेशर, याद करो रूट प्रेशर कैसे बताया था, रूट के अंदर कैसे डेवलप करेगा, देखो रूट के अंदर हमारे पास जाइलम में मिनरल इकट्ठे होते हैं, फिर एक पुश डेवलप होता है जो इसको ऊपर ढकेलता है, ठीक है, क्लियर, पुश डेवलप होता है जो ऊपर ढकेलता है, क्लियर। और ये क्या बढ़ाता है बेटा, आप देखो रूट प्रेशर कब लगेगा, जब मिनरल्स की एक्टिवली एक्यूमुलेशन होगी, तो यहां आएगा एक्टिव एब्जॉर्प्शन, ये नहीं आएगा। रूट प्रेशर तब लगता है जब transpiration नहीं होती। लो ऑस्मोटिक पोटेंशियल का मतलब है मेरे पास, मतलब हम ये बोलेंगे low osmotic potential in soil, soil में हम कह सकते हैं लो का मतलब है बेटा हमारे पास सोल्यूट ज्यादा होना, तो पानी तो वैसे भी एब्जॉर्ब नहीं होगा, यहाँ हाई आ सकता था, ये गलत है। हाई का मतलब होता है बेटा कम सोल्यूट, सही है, पानी ज्यादा, ठीक है। आगे देखो, ये वाला देखो, ये देखो अभी जस्ट किया हमने, रिंग गर्डल प्लांट, ये 2015 में आया था। The shoot and root die, ये नहीं, ये नहीं, कौन मरेगा पहले? रूट डाइज फर्स्ट, है ना। गर्डलिंग में पहले कौन मरेगा? रूट। साथ नहीं मर सकते, पहले रूट का खाना खत्म होगा वो मरेगा, और फिर जब ऊपर पानी नहीं जाएगा तो शूट मर जाएगा, क्योंकि जाइलम तो इंटैक्ट थी ना, वो नहीं टूटी। Transpiration and root pressure cause water to rise in plant. Transpiration क्या करता है? पुल करता है बेटा, पुलिंग दो जगह है, एंड रूट प्रेशर पुश करता है, ये आ जाएगा पुलिंग एंड पुशिंग, ठीक है, पुल और पुश, है ना। Which one give the most valid and recent explanation for stomatal movement. अभी हमने पढ़ा पोटेशियम को लेके ना, स्टोमेटा की ओपनिंग क्लोजिंग में कौन सा मिनरल इन्वॉल्व है हमारे पास? पोटेशियम। ये मैंने कहा था कि ये नाम आ जाता है डायरेक्टली, ठीक है। और देख लेते हैं जरा, which one give the most valid and recent explanation, ये हो चुका है एक्चुअल में, हाँ ये वाला देख लेते हैं। Which which of the following criteria does not pertain facilitated, facilitated transport करना है, saturation, uphill, requirement of special membrane protein, selective. याद करो हमने एसएसआई पढ़ा था, सैचुरेशन, सिलेक्टिविटी, इनहिबिशन। अपहिल किसमें होता है? पंप में। तो आंसर है इसका बी। क्लियर? नेक्स्ट बेटा, in land plant the guard cell differ from other epidermal cell. क्या होता है बेटा? देखो हमेशा याद रखो, guard cell is the only epidermal cells having chloroplast. किसी भी एपिडर्मल सेल में क्लोरोप्लास्ट नहीं होता, तो मेरे पास आएगा डी। गटेशन किसकी वजह से बताया था बेटा आपको? Root pressure. आप चेक करो पूरे नोट्स चैप्टर के पूरे लेक्चर, आपको सारी चीज कंप्लीट होगी जो आप सारे पीवाईक्यूज या सारे आने वाले क्वेश्चंस बना पाएंगे। लोडिंग ऑफ फ्लोएम कैसे है बेटा? Increase of sugar in phloem, elongation of phloem cell नहीं, सेपरेशन ऑफ फ्लोएम पैरेन्काइमा नहीं। ये हम कर रहे थे ना, शुगर को उसमें पुश कर रहे थे एक्टिवली, तो आंसर क्या आएगा? ए। लोडिंग इस पे डिपेंड कर रही है। नेक्स्ट है हमारे पास बेटा water potential and osmotic potential of pure water. Water potential तो जीरो है और सोल्यूट पोटेंशियल भी क्या, यही ऑस्मोटिक पोटेंशियल होता है जीरो, तो दोनों के केस में क्या आ जाएगा हमारे पास? जीरो। ठीक है बेटा, क्लियर। और देख लो, a bottle filled with moistened mustard seed and water was screwed, मतलब एक मस्टर्ड के सीड बॉटल में लेके बंद कर दिया उसने, हाफ एन आवर के बाद वो कैप हट गई। ऐसा कैसे होता है? कई बार आप क्या करते हैं, कुछ राजमा वगैरह पानी में भिगोते हैं पर ज्यादा होता है, पानी कम होता है, तो वो प्लेट रखते हैं, वो प्लेट को हटा देता है। वो ऐसा क्यों होता है? सीड का वॉल्यूम इंक्रीज करना। वो कहां पढ़ा था हमने? इम्बाइबिशन। तो यहां पर आ जाएगा हमारे पास imbibition. Clear. Mineral absorb by root move to the leaf, है ना, Mineral absorb by root move करेगा लीफ के थ्रू। कैसे जा रहा है भाई? रूट से जाएगा जाइलम के थ्रू। ओल्ड से न्यू लीफ में मैंने अलग मैकेनिज्म बताया था, ठीक है, क्लियर। अब देखिए, हाँ ये हो चुका है बेटा, ठीक है। तो हमने ऑलरेडी बेटा आपके, अ, बहुत सारे क्वेश्चन पीवाईक्यूज के देख ले, मैं रिपीट कर रहा हूं, आपको लेक्चर देखना पड़ेगा, चारों लेक्चर देखकर एनसीईआरटी पढ़ो, सारे क्वेश्चन बनेंगे। बहुत पुराने जो आते थे NEET में अब नहीं आते, उनको छोड़ के, क्लियर। तो उनको करिए आप, लेक्चर प्रिपेयर करिए। नेक्स्ट चैप्टर हम लोग मिलेंगे आइदर मिनरल न्यूट्रिशन और फोटोसिंथेसिस।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.